मूट स्विंग्स या इमोशनल इंबालेंस तो होते रहते हैं हम सबको होते हैं पर यदि यह भढ़ जाए तो तकलीफ का कारण बन जाता है ऐसे ही एक केस स्टडी मैं आज आपसे डिसकस करूंगी जिसमें एक व्यक्ति इमोशनली बहुत जादा डिस्दर्ब थे और कैसे केवी के वैदिर आस्ट्रोलोजी टेखनीक से उनके प्रॉब्लम का निवारन हुआ मेरे कृष्टिदार का मेरे पास एक दिन पोन आया उन्होंने कहा कि कुछ समय से उनको एमोशनली बहुत जादा वीक फील हो रहा है जबकि वो बहुत जादा मेंटली स्ट्रॉंग परसन है और उनको ऐसा भी फील हो रहा है कि उनको कोई सपोर्ट नहीं मिल रहा क्या वास्तू या आश्टो से कोई समधान मिल सकता है उन्होंने मुझसे कहा मुझे इध्यान आया कि जब मैंने महावास्तू सीखा था उस समय उस घर में कुछ महावास्तू उपाय की गई थे और कुछ निसेसरी बालेंसिंग भी की गई थी मैंने उनको कहा कि भाईया आपका घर तो आवास्तू के हिसाब से बालेंसिंग किया हुआ है उन्होंने कहा बिलकुल प्रीती सब कुछ बहुत बहतर ही होते गया है पर ये कुछ दिन से हो रहा है बात समझ आई अच्टो के अकॉर्डिन अगर मैं बात करूँ तो जो टाइम लाइन चल रही होती है वो भी हमारे लाइफ में चेंज इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है मैंने उनसे उनकी बह टीटेल्स मांगी और देखा कि उनकी जुपिटर की महादशा और राहू की अंतरदशा चल रही थी जुपिटर मून को 180 का हिट दे रहा था अब ये जो 180 का हिट होता है ये बिलकुल 4 देने वाला होता है पर हाँ ये भी टेकनीक के द्वारा इसको एक पॉजिटिव हिट में ब्रेक किया जा सकता है पत्रिक को देखने के बाद दिखा कि बीच में जुपिटर 120 का हिट दे रहा था अब 120 क्या करता है वो बहुत अच्छी से सयोग करता है बस उस जोन में जुपिटर को इंस्टॉल कर दिया और भईया को मैंने कहा कि कुछ दिन बाद बाद करेंगे लगभग 16-17 दिन बाद उनका फोना है उन्होंने कहा कि मुझे नहीं समबता कि आपने क्या किया पर मैं इमोशनली बहुत अच्छा महसूस कर रहा हूँ और मुझे बहुत बैटर फील हो रहा है यदि आपको भी अपनी समस्याओं का समधान चाहिए तो नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं खन्यवाद